Hello students and parents, welcome to my channel. ये है ई लर्निंग प्लेटफॉर्म। आज हम बात करेंगे मैथ्स के chapter no.7 Symmetry के बारे में। तो पहले समझते हैं definition. Symmetry is defined as a balance and a proportionate similarity which is found in two halves of an object. That is, one half is the mirror image of the other half. The imaginary line or axis along which you can fold a figure to obtain the symmetrical halves is called the line of symmetry. यहाँ पर जब हम किसी एक ऑब्जेक्ट को डिवाइड करते हैं दो हिस्सों में, दो हाफ्स में, यहाँ पर एक हाफ जो होता है मिरर इमेज होता है दूसरे हाफ का, यानी एक हिस्सा जो होता है वो बिल्कुल सेम होता है साइज और शेप में दूसरे हाफ के। इमेजिनरी लाइन और एक्सिस लाइन जिसकी मदद से किसी भी फिगर को फोल्ड किया जा सकता है दो सिमेट्रिकल हाफ बनाने के लिए, उस लाइन को कहा जाता है लाइन ऑफ Symmetry. इस Symmetry को हम और डिटेल में समझेंगे कुछ एक्टिविटीज से और कुछ एग्जाम्पल से। यहाँ पर पहली एक्टिविटी है कलर ब्लॉब की, जहाँ पर हमें एक पेपर लेना है और पेपर को हमें फोल्ड करना है। फोल्ड करके जब हम पेपर को अनफोल्ड करेंगे तो पेपर दो हिस्सों में बट जाएगा। पेपर के बीच में एक लाइन बन जाएगी और पेपर डिवाइड हो जाएगा दो इक्वल हिस्सों में। पेपर के एक हिस्से में हमें कलर ब्लॉब बनाना है, यानी एक कलर की बूंद को वहाँ पर डालना है। फिर पेपर को हमें फोल्ड करके थोड़ा सा प्रेस करना है। इसके बाद में जब हम पेपर को अनफोल्ड करेंगे तो पेपर के दूसरे हिस्से में भी एक कलर ब्लॉब बन जाएगा, जो एक सिमिलर होगा, सेम होगा पहले हिस्से के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर दोनों जगह पे हमें कलर ब्लॉब दिखाई देगा, तो इसे कहते हैं Symmetry. सेकेंड एक्टिविटी में भी हमें एक पेपर लेना है और उसे फोल्ड करना है, और हमें जब फोल्ड करके अनफोल्ड करेंगे तो पेपर दो इक्वल हिस्से में डिवाइड हो जाएगा। पेपर के एक हिस्से में हमें एक थ्रेड लेना है, जिसे एक कलर में डिप करके हम उसे थ्रेड को पेपर के एक हिस्से में हमें रखना है। जब हम पेपर को फोल्ड करेंगे और थोड़ा प्रेस करेंगे, उसके बाद में जब हम पेपर को अनफोल्ड करेंगे तो पेपर के दूसरे हिस्से में भी थ्रेड का सेम शेप बन जाएगा। तो इसे कहते हैं Symmetry. इस स्लाइड में हमें एक इमेज दिखाई दे रही है जहां पर मिरर में हमें रिफ्लेक्शन शो हो रहा है, तो इसे कहते हैं रिफ्लेक्शनल Symmetry. दूसरी इमेज में हमें कुछ शेप्स और अल्फ़ाबेट दिखाई दे रहे हैं, जिसे एक्सिस की मदद से इक्वली डिवाइड किया है सेम साइज और सेम शेप के अंदर। तो ये है एग्जाम्पल सिमेट्रीज के। शुरू करते हैं practice set 20। Draw the axis of symmetry of each of the figure below. Which of them has more than one axis of symmetry. हमें चार फिगर दिए गए हैं और हमें एक्सिस ऑफ Symmetry बनानी है और हमें ये ढूंढना है कि किस फिगर के अंदर एक से ज़्यादा एक्सिस ऑफ Symmetry बन सकती है। तो शुरू करते हैं फर्स्ट फिगर से। यहाँ पर हम एक वर्टिकल एक्सिस बना सकते हैं और साथ ही हम एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस भी बना सकते हैं। सेकंड फिगर के अंदर हम एक वर्टिकल एक्सिस बना सकते हैं और साथ ही दो डायगोनल एक्सिस बना सकते हैं।
थर्ड फिगर के अंदर हम एक वर्टिकल एक्सिस बना सकते हैं और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल और डायगोनल एक्सिस बनाना पॉसिबल नहीं है। फोर्थ इमेज के अंदर हम एक वर्टिकल एक्सिस बना सकते हैं, हॉरिजॉन्टल बना सकते हैं और दो डायगोनली भी बना सकते हैं। तो हमें आंसर मिला figures having more than one axis of symmetry are one, two and four. Write the capital letter of the English alphabet in your notebook. Try to draw their axis of symmetry. Which ones have an axis of symmetry, which ones have more than one axis of symmetry. तो यहाँ पे इंग्लिश के कैपिटल अल्फ़ाबेट्स हमें लिखने हैं और एक्सिस ऑफ Symmetry बनानी है और हमें ये चीज़ फाइंड करनी है कि किस अल्फ़ाबेट के अंदर एक्सिस ऑफ Symmetry बनेगी और किसके अंदर नहीं बनेगी। इसके साथ में हमें ये भी फाइंड करना है कि किस अल्फ़ाबेट में एक से ज़्यादा एक्सिस ऑफ Symmetry बनेगी। तो शुरू करते हैं ए से। ए के अंदर वर्टिकल एक्सिस बनेगी, बी के अंदर हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी, सी के अंदर हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी, डी के अंदर हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी, ई के अंदर हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी, एफ के अंदर एक्सिस नहीं बनेगी, जी के अंदर भी कोई एक्सिस नहीं बनेगी, एच के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस भी बनेगी और एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस भी बनेगी, आई के अंदर भी एक वर्टिकल एक्सिस भी बनेगी और एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस भी बनेगी, जे के अंदर कोई एक्सिस नहीं बनेगी, के के अंदर एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी, एल के अंदर कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी, एम के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी, एन के अंदर कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी, ओ के अंदर एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस बनेगी और एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी, पी के अंदर कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी, क्यू में भी कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी, आर में भी कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी, एस में भी कोई एक्सिस नहीं बन पाएगी और टी के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी। यू के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस बन जाएगी, वी में एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी, डब्ल्यू में एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी, एक्स के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी और एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस बन पाएगी, वाई के अंदर एक वर्टिकल एक्सिस बनेगी और जेड के अंदर कोई भी एक्सिस नहीं बनेगी। तो हमारा आंसर होगा letter with an axis of symmetry A B C D E H I K M O T U V W X और वाई। और सेकंड होगा letters having more than one axis of symmetry are H I O और एक्स। यहाँ पर हमें एक कलर लेना है, एक थ्रेड लेना है यानी एक धागा लेना है और एक फोल्डेड पेपर लेना है। यहाँ पर हम एक फोल्डेड पेपर को ले लेंगे और थ्रेड को कलर में डीप करके पेपर के एक हिस्से में हम रख देंगे और हम इस पेपर को फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करके थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसके बाद में इस पेपर को हम फिर से अनफोल्ड करेंगे। तो आप देखोगे पेपर के दूसरे हिस्से में भी थ्रेड का शेप बन गया है, तो इसे कहते हैं Symmetry.
Observe various commonly seen objects such as tree leaves, birds in flight, pictures of historical building, etc. Find symmetrical shapes among them and make a collection of them. ये है ट्री लीफ और ये है उसका एक्सिस ऑफ Symmetry, ये है हिस्टोरिकल बिल्डिंग और ये है उसका एक्सिस ऑफ Symmetry, और ये है बर्ड्स इन फ्लाइट और ये है उसका एक्सिस ऑफ Symmetry. अब शुरू करते हैं practice set 21। Along each figure shown below, a line L has been drawn. Complete the symmetrical figures by drawing a figure on the other side such that the line L becomes the line of symmetry. नीचे दिए गए इमेज के अंदर लाइन L जो है लाइन ऑफ Symmetry है। लाइन L की एक तरफ हमें ऑलरेडी एक फिगर बनाया हुआ है और लाइन L की अदर पार्ट पर हमें एक सिमेट्रिकल फिगर बनाना है। यहाँ पर हमें लाइन L जो दी गई है लाइन ऑफ Symmetry और इसकी एक तरफ ऑलरेडी एक फिगर बनाया हुआ है, तो ग्राफ पेपर की मदद से हमें इसका सिमेट्रिकल फिगर बनाना है लाइन L के दूसरी तरफ। तो शुरू करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से। तो अगर आप देखोगे ऊपर के हिस्से में एक बॉक्स के अंदर एक वर्टिकल लाइन है, तो हमें लाइन L के नीचे की तरफ एक बॉक्स के अंदर एक वर्टिकल लाइन बनानी है और यहाँ पे ऊपर तीन बॉक्स तक जाती हुई एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो यहाँ पे हमें नीचे भी तीन बॉक्स तक के एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है। ऊपर दो बॉक्स की एक वर्टिकल लाइन है, तो यहाँ पर भी हमें दो बॉक्स तक की एक वर्टिकल लाइन बनानी है। ऊपर दो बॉक्स तक एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो हमें नीचे भी दो बॉक्स तक के एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है। वहाँ पर एक वर्टिकल लाइन है एक बॉक्स की, तो यहाँ पर भी हमें एक वर्टिकल लाइन अंदर की तरफ, वहाँ पर ऊपर से नीचे आ रही है, तो हमें यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ एक वर्टिकल लाइन बनानी है। फिर वहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन तीन बॉक्स तक के मूव हो रही है, तो यहाँ पर भी हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है जो तीन बॉक्स तक के मूव हो। उसके बाद में एक वर्टिकल लाइन है दो बॉक्स की, तो यहाँ पर भी हमें एक वर्टिकल लाइन बनानी है दो बॉक्स की। तो इस तरह आपका सिमेट्रिकल फिगर रेडी हो गया। शुरू करते हैं सेकंड फिगर ऑफ Symmetry. जब भी हम फिगर ऑफ Symmetry बनाएं तो ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लाइन ऑफ Symmetry के एक तरफ ऑलरेडी हमें एक फिगर बनाकर दिया जाएगा, तो इस फिगर को अच्छी तरह से ऑब्जर्व करना है कि उस फिगर के अंदर कितने बॉक्स कंज्यूम हो रहे हैं, कितनी डार्क लाइन कंज्यूम हो रही है, कितनी फेंट लाइन कंज्यूम हो रही है। उसी तरह हमें लाइन ऑफ Symmetry के अदर साइड पर उतने ही पॉइंट प्लॉट करने हैं, उतने ही डार्क साइड, उतने ही बॉक्सेस काउंट करने हैं और पॉइंट की प्लॉटिंग करके उस फिगर को कंप्लीट करना है। तो शुरू करते हैं सेकंड फिगर। तो यहाँ पर हम पहले हॉरिजॉन्टल लाइन कंप्लीट करेंगे, जिससे ये फिगर ऑफ Symmetry कंप्लीट करने में आसानी होगी। तो पहली जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके अंदर 1.5 बॉक्स कंज्यूम हो रहे हैं, तो उसी तरह हमें उसके अपोजिट डायरेक्शन में भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है जो 1.5 बॉक्स तक मूव होंगी इस तरह। इसके बाद में जो सेकंड हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पर 2.5 बॉक्स के अलावा और दो लाइन कंज्यूम हो रही है, यानी टोटल 2.7 बॉक्स कंज्यूम कर रही है। तो हमें भी हॉरिजॉन्टल लाइन इस तरह बनानी है कि वो 2.7 बॉक्स तक के मूव हो।
थर्ड हॉरिजॉन्टल लाइन जो है वो फोर बॉक्सेस कंज्यूम कर रही है। तो हमें यहाँ पर अदर साइड में लाइन एल के इस तरह हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है कि वो फोर बॉक्स कंज्यूम कर सके। तो यहाँ पर हमारे हॉरिजॉन्टल जो लाइन से वो सिमिलरली मैच हो गए। इसके बाद में हमें जो ट्राइंगल शेप में जो बन रहा है, पहला फिगर का जो शेप बन रहा है, उस तरह हमें फर्स्ट बॉक्स का जो देखेंगे आप एंड पॉइंट जो है वहाँ से लेकर हॉरिजॉन्टल के कॉर्नर पॉइंट तक के हमें एक डायगोनल लाइन बनानी है इस तरह। तो यहाँ तक हमारा एक बॉक्स मैच हो जाता है, फिगर का टॉप हिस्सा जो है वो मैच हो जाता है। सेकंड के अंदर भी आप देखोगे जो फर्स्ट हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके एंड के अंदर फर्स्ट बॉक्स के कॉर्नर से वो लाइन शुरू हो रही है और सेकंड लाइन के हॉरिजॉन्टल के कॉर्नर पे एंड हो रही है इस तरह। तो इस तरह हमारा फिगर का सेकंड पार्ट भी कंप्लीट हो जाता है। थर्ड पार्ट के अंदर अगर आप देखोगे सेकंड लाइन जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके बेस के एक बॉक्स के कॉर्नर से शुरू हो रहा है और थर्ड लाइन जो हॉरिजॉन्टल है उसके कॉर्नर पे जाके वो एंड हो रहा है इस तरह। तो इस तरह हमारा टोटल जो तीनों पार्ट थे इस फिगर के वो कंप्लीट हो जाते हैं और हमारा सिमेट्रिकल फिगर जो है वो रेडी हो जाता है। अब शुरू करते हैं थर्ड फिगर। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे लाइन एल जो लाइन ऑफ Symmetry है, तो इसके जो पास की जो लाइन है, जो बेस लाइन है, वो डायगनली पास हो रही है सारे बॉक्सेस के। तो इस तरह हमें भी यहाँ पर एक लाइन बनानी है अपोजिट साइड पर जो सारे बॉक्सेस के डायगनली पास होंगी। इसके बाद में हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना के एक वर्टिकल लाइन बनानी है। तो इस तरह आपका फिगर ऑफ Symmetry कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।